अस्सलाम वालेकुम।
ये बहुत बेवफा हुए हुए हैं, lift नहीं करवा रहे मुझे यहाँ पे बिल्कुल भी। आपने व्लॉग में बिल्कुल नहीं देखा होगा इनको, पिछले दो व्लॉग जितने भी हैं आपने इनको देखा भी नहीं होगा।
बहुत बिजी हूँ मैं।
अस्सलाम वालेकुम मेरी सारी सोनी सोनी यूट्यूब फैमिली कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी हैं ठीक ठाक और आप लोग भी होंगे ठीक ठाक। अल्लाह ताला सबका ऐसे अपने अपने घरों में हंसता बसता मुस्कुराता खुश आबाद रखे, आमीन। अच्छा जी, यहाँ मैं आप सबसे ईद के थर्ड डे का व्लॉग आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। जैसे कि आप सबको पता है कि मेरे व्लॉग काफ़ी लेट हो चुके हैं ईद के, मैं काफ़ी बिज़ी चल रही थी। यहाँ ईद के थर्ड डे का प्लान ये है कि हमने बारबेक्यू रखा था अदील के मामू के यहाँ और मेरी मदर इन लॉ के घर ही मेरी सारी ईद के दिन गुज़रे हैं और व्लॉग्स काफ़ी बने हुए थे मेरे पास, रिकॉर्ड हुए हुए, अपलोड करने में हम बहुत लेट हो चुके हैं। कोई बात नहीं, आप सबको पता चल जाएगा कि हमने ईद कैसे गुजारी, क्योंकि मुझे मैसेजेस बहुत आ रहे थे कि आपने ईद के व्लॉग क्यों नहीं डाले, तो उनके लिए मैं ये सब शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ अदील साहब और अदील के जो है ना भाई, ये हैं मेरे जेठ, जो सब व्यूवर्स मुझसे पूछ रहे थे कि आपके जेठ कहाँ होते हैं। मेरे जेठ दो हैं, अदील से बड़े दो भाई हैं। इन भाभी के हस्बैंड ये हैं सबसे बड़े वाले जेठ, और ये जिद्दा में ही होते हैं। और अदील से जो बड़े हैं वो भी जिद्दा में होते हैं, उनकी अभी शादी नहीं हुई है, इंशाअल्लाह करीब प्लान है हमारा। और यहाँ अदील के मामू के घर हम सब जमा हैं और भाभी ने इमली की चटनी भी रेडी कर ली थी बारबेक्यू के लिए। और यहाँ अदील के मामू के घर थोड़ा सा ओपन टेरेस है, तो हमने यहीं बारबेक्यू का प्लान किया। और जैसे कि आप सबको पता है कि भाभी मेरे पास रुकी हुई थी, वहाँ ईद से पहले रियाद घूमने आई थी और सब मुझसे यही पूछ रहे थे कि जेठ कहाँ हैं, तो जेठ जॉब पे होते हैं, वो अपनी जॉब छोड़ के रियाद नहीं आ सकते थे, तो भाभी और बच्चे सब वहीं थे मेरे पास। मैंने उनको रियाद घुमाया, फिराया, शॉपिंग कराई, तो हमने काफ़ी इंजॉय किया। हम ईद गुजारने के लिए आ गए थे यहीं वापस सबके साथ, अपनों के साथ ईद करने, क्योंकि मामू होते हैं अदील के, मेरे घर वाले होते हैं और मेरी मदर इन लॉ यहीं होती है, सब यहीं होते हैं। तो ये मैंने ईद के थर्ड डे पे ये ड्रेस पहना था, जो कि मैंने मीठी ईद पे पहना था, तो मैंने वही पिछली ईद वाला ही ड्रेस पहना हुआ है। यहाँ फ़ोटो शूट भी कर रहे थे मैं और रहमा अपना, और और बस वजह यही थी, व्लॉग्स काफ़ी पुराने भी मेरे एडिट हुए हुए पड़े थे जो मैं अपलोड नहीं कर सकी, वो अदील साहब ने जाकर रियाद अपलोड किए हैं, क्योंकि अदील साहब भी ईद पे तीन दिन यहीं थे, चौथे दिन ईद के चले गए थे अदील साहब वापस, और मैं यहीं रुक गई थी अम्मी के यहाँ अपनी, और मदर इन लॉ के पास भी मैं जाती रहती हूँ क्योंकि भाभी वहाँ स्टे कर रही हैं और मैं अपनी अम्मी के यहाँ, क्योंकि मदर इन लॉ का घर बहुत छोटा है, वहाँ एक ही फैमिली रुक सकती है। दो ही रूम का घर है जहाँ भाभी एक रूम में स्टे कर रही हैं, एक रूम में मेरी मदर इन लॉ होती हैं, बच्चे होते हैं और फिर मेरे एक जेठ वो भी वहीं स्टे कर रहे हैं। तो मैं अपनी अम्मी के यहाँ रुकी हुई हूँ। इंशाअल्लाह ताला आप लोगों के साथ अब ये लास्ट व्लॉग है जो कि एडिट हुआ हुआ था। मैंने कहा कि ईद का सबको वेट भी हो रहा है और मैं अपलोड भी कर दूँ, तो इंशाल्लाह अब न्यू व्लॉग के साथ, न्यू अपडेट के साथ आप सबके सामने आऊँगी इंशाअल्लाह ताला। और आप लोग मेरी सिचुएशन समझ सकते हैं कि मेरी कितनी भाग दौड़ लगी हुई होगी ईद के दिनों में। और भाभी इंशाल्लाह अनकरीब ही जुलाई के एंड में रवाना होंगी पाकिस्तान के लिए, तो वो व्लॉग भी आप सबके साथ शेयर करूँगी। और मेरे लिए तो वो बहुत ही <laughs> अफसरदा दिन होगा, लेकिन अपडेट सब आपको मिलती रहेगी इंशाअल्लाह ताला अब न्यू। और यहाँ ये देखिए जी मेरे जेठ जला रहे हैं कोयले और मामू साहब हैं अदील के। और बस ईद तो हमारी बहुत अच्छी गुज़री थी, बहुत ही बिज़ी गई थी, बहुत ज़्यादा बिज़ी। भाईजान ने ही कुर्बानी की थी और मेरी सिस्टर इन लॉ ने भी कुर्बानी की थी। तो गोश्त हमारा जो हमारे हिस्से में आया तो वो सब मिला के और एक्स्ट्रा गोश्त ख़रीद के हम सब ने जो है ना टिक्कों का प्लान कर लिया, बारबेक्यू का। और ये अदील साहब से, ये जो दोनों भाई हैं अदील साहब से बड़े हैं और अदील साहब थर्ड नंबर पे हैं। और यहाँ जी मसाला लगा दिया गया है रान को, तो रान भी बेक हो रही है। और यहाँ सब तैयारी कर रहे हैं कि बोटियाँ अब सीखों में लगाई जाएँ। और यहाँ भाभी जो है ना और अदील साहब बोटियाँ सीखों में लगा रहे हैं, भाभी लगा रही हैं बकरे की बोटियों को। इनको जो है ना सुबह में ही भाभी ने और मामू ने मिल के मसाला लगा दिया था और रात में ही प्लान था। तो यहाँ भाईजान को मैं बोल रही हूँ आप रेस्ट करें, ये दोनों ही अदील साहब के बड़े भाई हैं और मैंने इनको कहा आप रेस्ट करें, अदील साहब और भाभी कर लेंगे। जबकि मैं वीडियो बना रही थी इस वजह से मैंने नहीं लगाई, मैंने हाथ नहीं डाला। और अदील साहब की मामी भी साथ में करवा रही हैं काम। और जी यहाँ मामू जो है ना रान के आसपास ही रुके हुए हैं कि रान जल ना जाए। <laughs> और यहाँ जो है ना काफ़ी हम इंजॉय कर रहे थे इस चीज़ को, इस मोमेंट को। अपनों के साथ ईद काफ़ी अच्छी गुज़रती है। मैं रात में दिन पूरा मैं होती थी भाभी के साथ, ईद का दिन मेरा गुज़रता था और रात मेरी गुज़रती थी, लेट नाइट में होती थी अपनी सिस्टर्स के साथ। तो मेरी तो ईद डबल डबल मज़े की गुज़री है। मेरे इतने मज़े हुए हैं ना ईद पे, मैं आप सबको बता नहीं सकती कि मेरे जो है ना ससुराल वाले भी मेरे करीब और मेरे मायका भी मेरे करीब। तो मैं कहती हूँ ऐसी खुश नसीबी अल्लाह ताला हर बेटी को नसीब करे और दो दो घर जब आपको नसीब हों खुशी के मौके पे, तो मैं कहती हूँ आपसे बड़ा कोई खुश नसीब इस दुनिया में नहीं होता। आ, बस अल्लाह ताला ऐसी ही मेरी ये खुशियाँ कायम रखे और मेरे दोनों घरों को सलामत रखे मेरे सर पे। आप सब भी आमीन कह दीजिएगा। और मिसाला बोटियों पे काफ़ी मज़े का लगा था क्योंकि हम सब सुबह के भूखे थे इस बारबेक्यू के चक्कर में, तो इतने हम भूखे थे कि जैसे ये बारबेक्यू रेडी हुआ, ये टिक्के सारे बोटियाँ बन के रेडी हुई हैं, जैसे ही दस्तरखान लगा है तो हम ऐसे इसके ऊपर टूट पड़े थे कि मैं वीडियो बनाना ही भूल गई थी कि ये बने कैसे थे। और मैं किचन में भाभी के साथ लगी रही, जब ये बाहर बोटियाँ बन रही थी मैं भाभी के साथ ही लगी रही, तो आ, मैं इसकी वीडियो नहीं बना सकी। और मेरा जो मोबाइल है वो पिक्चर्स के लिए बहुत यूज़ हो रहा था सबके हाथों में। और यहाँ मेरी मदर इन लॉ भी आ गई थी कि मैं कुछ बोटियाँ लगा देती हूँ, तो हमने कहा नहीं आप बैठ जाएं हम सब लगा लेंगे। तो बस यहाँ जो है ना सीखों पे बोटियाँ लग चुकी थी काफ़ी। और ये अदील साहब के भाई भी आ गए थे, बड़े मेरे जेठ जहांगीर साहब ये भी आ गए थे कि मैं लगा देता हूँ, अदील साहब भी बैठ गए थे। तो बस ये जो है ना क्लिप थोड़े आगे पीछे हो गए हैं मुझसे क्योंकि मैं एडिट एडिट जो है ना इस वेबसाइट से मोबाइल से कर रही हूँ पहली दफ़ा। और यहाँ जो है ना मेरे टिकटॉक भी बन रहे थे साथ साथ, जैसे कि आप सबको पता है कि टिकटॉक पे मेरा पर्सनल अकाउंट है तो इस वजह से मैं शेयर नहीं कर सकूँगी, पब्लिक मैं नहीं बनाती हूँ, अपने लिए बनाती हूँ।
जी तिक्कों के तिक्के हमने यहाँ पे हज़म कर लिए थे। फिर आ गई थी स्वीट डिश का जो है ना टाइम, तो ये मामी ने बनाया था, तो बड़े मज़े का बना हुआ था, तो ये भी हमने इंजॉय किया। जी मीठे खा खा के मैं तो हो रही हूँ सही की मोटी। मैंने सोच लिया है कि मैं अब जिम ज्वाइन करूँगी। यहाँ एक वन मंथ में रुकने वाली हूँ जद्दा, तो मैं इंशाल्लाह जिम की भी वीडियोस आप सबके साथ शेयर करूँगी, कहाँ ज्वाइन किया है वो भी अपडेट दूँगी। इसी के साथ करूँगी व्लॉग यहीं ख़त्म। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।